हेलो फ्रेंज आज मैं आपको सेंट ओफ वूमन ये 1992 की मुवी एक्स्ट्राइब करने वाला हूँ इसके आम डिपरेटिंग 8 आउट ओफ 10 है यानि के बहुत ही सही मुवी है इस मुवी में एक ओल्ड करना मरना चाता है पर इसके मरने से पहले बहुत सारी विशेश होती है ये विश कंपलेट करने में एक स्टूरेंट उससे हल्प करता है यही इस मुवी की स्टोरी लाइन है तो डारेक्ली शुरू करते है Movie start होती है और हमें बड़ी सी एक school दिखाई गई है यह parent नाम की school है और यह बहुत ही famous है यहाँ बहुत scholar-led के पड़ते है यहाँ हमें हमारा main character दिखता है इसका नाम Charlie होता है यह जो week होता है यह Thanksgiving का week होता है और सब students अपने घर जाने वाले होते है इसके बाद कुछ बिखड़े हुए बच्चे school के बाहर हमें दिखते है उनका जो principal होता है यह एक नई कार में आता है इससे हो जलने लग जाते है क्योंकि management ने इसने अपना job अच्छे से किया है इसी वज़े से उसे एक कार दी है यह सब लड़के अपने principal को hit करते है यह सब अप plan बना रहे होते है इनने skiing के लिए इस Thanksgiving पर जाना होता है जब Charlie school से बाहर आता है तो इससे भी बात करने लग जाते है इन लड़कों में से सबसे बिगड़ा हुआ हैरिज होता है यह इससे कहता है कि तुम्हें हमारे साथ skiing आ सकते हो चारली को जब वह वहाँ जाने का rate बताता है तो चारली इससे लिए मना कर देता है चारली एक पूर background जाता है उसके पास इतने पैसे नहीं होते Thanksgiving आने से पहले जो छुट्टिया होती है इसमें वो जॉब करने वाला है उससे जो पैसे आएंगे इसे वो अपने घर जा सकता है चारली इन सब को मना करकर आगे चला जाता है चारली फिर अपनी जॉब इंटर्व्यू के लिए एक घर में आ जाता है यहाँ जो लेडी रहती है उसके old father होते है यही हमारे करनल है यह जो लेडी है यह अपने husband के साथ जरा thanks you उन पर बाहर जाने वाली है पर इसके जो father है यह आने रहे तो इसके father का ख्याल रखने के लिए चारली को है जॉब दिया जा रहा होता है वो अंदर जाने से पहली उसे गे देती है कि वो जादा कुछ question पूछे तो ignore कर देना अब हमें करनल के पास चारली दिखता है करनल जो है यह बहुती straightforward, rude, womanizer इस थरा का character हमें दिखाए का है जो लेडी होती है यह चारली को उसने पहले ही बोला होता है कि इससे sir मत बुलाना पर चारली जब घर में जाता है उससे उसका नाम पुच्छा जाता है तो यह sir बोलता है तो फिर करनल उस पर छीर जाता है कहता है कि मुझे कभी भी sir मत बुलाना उसे करनल या Frank इसमें से कोई भी बुला सकता है करनल फ्रांक जब चारली को देखता है तब उससे guess करने लग जाता है उससे परता चल जाता है कि पूर फैमिलिस जाता है यह अजम्शन करता है और उसकी insult करता है चारली बताता है कि मेरी मदर convenience store चलाती है वो फिर उससे पूछता है कि तुम इस गाओ में क्या कर रहे हो उससे पताता है कि वो बेर्ण में जाता है फ्रैंक उससे बोलता है कि तुम इसे afford कैसे कर सकते हो तुमारे mother और father तो efforts लेते ही है फिर भी तुम कैसे इसे afford कर पाते हो चारली एक special scholarship जीता हुआ होता है फ्रैंक की granddaughter खेलते खेलते वहाँ आती है फ्रैंक उसे भी चिला कर कही दूर खेलने के लिए कहता है उसके grandson granddaughter होते है पर फिर भी उनसे वो प्यार नहीं करता चारली जब बोल रहा होता है कि कैसे हो यहाँ रहना अपोट कर सकता है तो फ्रैंक बोल हो जाता है फ्रैंक केता है कि क्या तुम मुझे patronize करते हो यानि कि कितना struggle तुम कर रहे हो यह मुझे बता रहे हो यह army में करनली था तो कहता है कि तुम्हारे जैसे मैंने बहुत देखे है इन्हें मैं कड़ी punishment देता था यह कहकर उसे वो dismiss कर देता है चारली फिर घर में जाता है फ्रैंक की जो बेटी होती है उससे मिलता है उससे कहता है कि बना interview अच्छा नहीं गया मुझे नहीं लगता मुझे जॉब मिल सकता है फ्रैंक की बेटी कहती है कि तुम्ही तो इस interview के लिए आये हो वो फिर उससे confidence देती है वो कहती है फ्रैंक ज़रा tough लगता है पर जब विकेंड खतम हो जाएगा तब तुम अच्छे best friend बन जाओगे चारली को भी पैसो की जरूद होती है फिर यह job लेने के लिए वो ready हो जाता है चारली राद में लाइबरेरी में काम करता है लाइबरेरी में जो बिगड़े होए बच्चे थे उसमें से एक विली भी होता है विली राद तक इस लाइबरेरी में रुखता है और यह दोनों फिर बहार आते है जब यह अपने रूम तक जा रहे होते है तब जो बिगडे हुए दूसरे बच्चे थे इनको देखते है जो लैम्पोस्ट होता है इस और बड़ा सब बोलूम में लगा रहे होते है यह देखकर वीली हसने लग जाता है यह कुछ ना कुछ तो शरारत करेंगे यह देखकर उसे बहुत हैसी आती है तब ही उनके एक प्रोफेसर बहा आती है यह इन सब को देख लेती है वीली इसको कवर करने की कोशिश करता है पर एक करने बाता नेक्स दिन स्कूल में जब प्रिंसिपल आता है तो लैम्पोस्ट के नीचे ही वो गाड़ी लगाता है यह जब गाड़ी लगाता है स्कूल का जो स्पिकर होता है वो बजने लग जाता है जो सहरारी दी लड़के थे यह कॉमेंटरी करने लग जाता है वो कहते हैं कि प्रिंसिपल ने मैरेजमेंट की चाटी है इसी वाज़े से इसको एक कार मिली है यह जब वो कहे रहे होते तो बलून फुला लेते है इस बलून पर प्रिंसिपल का गन्दा कार्टून भी होता है यह देखकर प्रिंसिपल चीट जाता है और इस बलून को फोड नहीं एकोशिश करता है जब इफोड़ता है तो इसमें बहुत ज़ारा पेंट होता है इस पेंट से ही कार पुरी खरा हो जाती है इसके बाद हमें डारेक्ली प्रिंसिपल के ओफिस में विली और चार्ली ये दोनों दिखाए गए है टीचर ने इन दोनों को देख लिया था पर जो लड़के थे इने वो देख नहीं पाई थी अब प्रिंसिपल इन दोनों से पूछता है कि कल रात क्या हुआ था मुझे सब कुछ बताओ ये दोनों कहते हैं कि हम सही से देखने पाए फिर विली को प्रिंसिपल अपने ओफिस से निकाल देता है इसके बाद वो चारली से बात करने लग जाता है वो कहता है कि मुझे पता है कि तुम बहुत ही अच्छे लड़के हो प्रिंसिपल फिर चारली को एक ओफर देता है वो कहता है हावर्ड में मैं एक लड़के को अडमिशन दिला सकता हूँ मैं अब साल एक लड़के को recommend करता हूँ और जिसके financial situation बहुत ही खराब होती है इसको मैं recommend करता हूँ इस साल वो Charlie को recommend कर सकता है पर इसके पहले जिस लड़कों ने ये सब किया है इनके नाम उसे देने पड़ेंगे चारली अपने friends का नाम नहीं बता सकता क्योंकि उसे गलत लगता है इसलिए वो मना कर देता है प्रिंसिपल के लिए बहुत ही पसंद होता है अपनी जो institute है इसकी respect, integrity ये खराब नहीं होने चाहिए इसलिए जो culprit से इन्हें उसे ढूड़ना ही है ये चारली को बोलता है क्यों तुमें ज़रा time देता हो, weekend पर सोचो और इसके बाद मुझे फिर से कहो चारली जब office से बाहर आता है वहाँ वीली भी होता है वीली उसे कहता है कि ज़्यादा तुम tension मतलो हमें ज़्यादा वर्री करने के कोई भी ज़रूरत नहीं है वो उसे कहता है कि principle जो है ये हमें ज़रूरत करने के कहता है चारली उससे पूछता है क्या हम कहां जा रहे हैं वो कहता है कि तुम तुमारा काम करो, ज़्यादा कुछ सवाल मत पूछाओ फ्रैंक की बेटी फिर से उसे मिलने आती है फ्रैंक चारली से कहता है कि तीन बार मुझे मिल चुके है इसे मुझे छोड़ कर जाने का इतना क्यों डर लग रहा है फ्रैंक की बेटी उसे मिलती है और फिर चली जाती है जैसे Frank की बेटी वहाँ से चल जाती है तो Frank रेडियो हो जाता है Frank गर में टकरा जाता है तो Charlie उसका हाथ पकड़ लेता है Frank उस उस पर चीर जाता है वो कहता है वो कहता है कभी भी तुम मेरा हाथ नहीं पकड़ोगे चारली जब उसे पूछता है कि कहा जाना है तो कहता है कि हमें New York जाना है चारली उसे कहता है कि मैं New York नहीं जा सकता यह इसके लिए ज़रा ज़्यादा responsibility हो जाएगी इसके पीछे एक reason है Frank को जाता दीख नहीं पाता है यह practically अंधा ही होता है एक अंधे आदमी को New York ले जाना यह बहुत गलत हो जाता है इसलिए यह मना कर रहा होता है Frank कहता है कि क्या तुम responsibility से डर रहे हो वो फिर उसे force करता है और लेकर ही जाता है Frank ने first class ticket book की होती है वो फिर plane में alcohol मंगवाता है जब उसे serve करने के लिए airostress आती है तो उसे खुश्बू से उसने जो send पहना है यह वो जान लेता है इसका नाम क्या होगा यह वो guess करता है और उसे नाम से पुकारता है Charlie surprise हो जाता है वो बुशता है कि तुमने कैसे ही guess कर लिया Frank को लोगों के नाम या लोग कैसे है इसके बहुत जादा जानकरी होती है अक्सेंट यह OSS बनी है यह जहां रहती थी इससे मुझे पता चल गया कि इसका जनरल नेम यही हो सकता है Charlie surprise होता है कि Frank इतना intelligent है Charlie उसे पुशता है कि हम New York की जा रहे है Frank कहता है कि जब मुझे बताना होगा तब मैं तुम्हें बता दूँगा Frank अब AeroStays को फिर से बुलाना चाता है वो कहता है कि वोमन God ने सबसे अच्छी बनाई होई चीज जो होगी वो वोमन ही होगी वो कहता है कि वोमन के जो हेरोते है यही सबसे बढ़िया होते है उनके लिप्स जब हम इसे किस करते है तब डेजर्ट के बाहर हमें वाइन मिली है ऐसा लगता है वो बहुत ही औरतों की तारिफ करता है चारली कहता है कि तुम्हें तो बहुत ही ज़ादा वारते पसंद है नियूयोक में आने के बाद एक 5-star hotel में आते है यहाँ बहुत सारी अलकॉल होती है फ्रैंक को यह सुनकर अच्छा लगता है और कौन-कौन से brand है यह वो चारली से पूछता है चारली फिल एक call लगता है वो आपने लिए एक limo book करता है एक बड़े से hotel में जाकर वो dinner करने वाले होते है चारली फ्रैंक से कहता है कि यह सब तुम क्या कर रहे हो मैं तुम्हारे साथ dinner नहीं कर सकता मुझे फिर से घर जाना पड़ेगा फ्रैंक कहता है कि तुम मेरे साथ आयो मैं तुम्हें बिना खाए पिया नहीं छोड़ सकता तुम्हारे जो flight है यह 10 बजे है तब तक तुम क्या करोगे हम जाकर खाना खाकर आ सकते है चारली भी आप इसके लिए मान जाता है जब यह limo में होते है तो limo का जो driver होता है उसे फ्रैंक सवाल करने लग जाता है उसे कहता है क्या तुम किसी escorts को जानते हो यह driver कहता है कि maybe तो फ्रैंक कहता है कि मुझे top class escorts जाई है यह driver कहता है कि मैं कुछ arrange कर सकता हूँ यह जब कार में होते है फ्रैंक को लगता है कि चारली जड़ा uncomfortable है उसे बोलता है कि कुछ ना कुछ तो तुम सोच रहे हो मुझे बता दो कि क्या तुम सोच रहे हो फिर चारली उसके स्कूल में जो भी इंसिटेंट हुआ है यह सब उसे बताता है फ्राइंक उसे पुछता है कि यह जो विली है इसके फादर रीच होंगे फ्रैंक उसे कहता है कि वो रीच है और तुम पूर हो इसमें ज़्यादा सोचने के कोई भी जरूद नहीं है जब यह होटेल में आते तब चारली उसे पुछता है कि इतना ज़्यादा बड़ा होटेल तुम कैसे अफ़ोड कर सकते हो फ्रैंक केता है कि मेरे जो पेंशन में किरा थी यह सब मैंने स्योग करकर रखी है चारली फिर उसे बुछता है कि तुम्हारा प्लैन क्या है तुम क्या करने वाले हो फ्रैंक केता है कि मेरे कुछ लिस्ट है जो मैं कम्पलेट करना चाता हो एक अच्छा सा डिनर में करना चाता हो इसलिए ये होटेल में आये है इसके ब्रदर के साथ फैमिली थैंक्स गीमिन वो करना चाता है एक औरत के साथ तो सोना चाता है और ये सब हो जाने के बाद वो अपने आपको मार देने वाला है ये वो चारली को बताता है चार्ली सप्राइस चो जाता है उसे धक्का लगता है उसे बोलता है कि यह तुम क्या बोल रहे हो फ्राइंक फिर से उसे कहता है कि मैं अपने आपको मार देने वाला हूँ ये फिर डिनर कर दे, फ्रैंक फिर चार्ली से कहता है कि तुम्हारी जो फ्लाइट है, ये अप मिस हो चुकी है, जो एक्चुल ताइम था, वो 9 बजे का था, पर इसने 10 बजे बोला था, उसे कहता है कि कल मुझे तुम्हारी जरूरत पढ़ने वाली है, तुम्हें यहां रु प्रैवेट रूम में जा कर बात करना चाता है, पर फ्रैंक उससे बता देता है, तुम जो भी करोगे, इसी रूम में करोगे, फ्रैंक को सुनना होता है कि क्या बात चीत चल रहे है, जब चार्ली विली को कॉल करता है, तुम्हें अभी कुछ भी करना नहीं है, इसे ignorantや जब यह call खतम हो जाता है तो Frank Charlie से कहता है यह तुम poor हो और वो reach है वो reach का कुछ ही बिगार नहीं सकते पर तुम्हारा बहुत कुछ बिगार सकते जो इन्हें पता करना है यह पता करकर ही रहेंगे और तुम्हें इन्हें बता देना चाहिए यह जो तुम्हारा फ्रेंड विली है इसके फादर को खुषना कुछ तो पता ही चल जाएगा और इसके बाद विली ही सब कुछ बता देगा इसमें तुम्हारा ही सबसे ज़्यादा नुकसान हो जाएगा आज थैंक्सगिविन है तो फ्रेंक का जो ब्रदर है उसके घर पर फ्रेंक का और चारली आते है जब वो यहाँ बोचते है तो किसी को भी खुशी नहीं होती फ्रेंक को जो नेफी होती है नेफी की वाइफ होती है यह भी बाहते है पर इनको भी उनके नाम से वो नहीं पहचानता फ्रांक का ब्रदर चारली से पुछता है कि तुम कौन हो वो कह देता है कि वो इसकी केर करने के लिए आया हुआ है फ्रांक सुजाइड करने वाला था इसलिए फ्रांक के ब्रदर को यह कहता है कि यह बहुत इलोनली है फ्रैंक का ब्रदर कहता है तुम तो अपने घर लेकर जाते मेरे घर क्यों इसे लेकर आये हो यह फ्रैंक सुन लेता है फ्रैंक और उसके ब्रदर की फैमिली यह सब अब लंज करने के लिए बैट जाते है लंज टेबल पर फ्रैंक की जो war stories होती है यह वो सब को सुनाने लग जाता है फ्रैंक का जो नेफी होता है यह फ्रैंक को बहुत ही हिट करता है यह उसे कहता है कि तुम तुमारे फैमिली को भी नहीं जानते हम कौन है हमारा नाम क्या है यह भी तुम भी नहीं पता है फ्रैंक अपने नेफियू के इंसल्ट करने के लिए कहता है कि तुम्हारी जो वाइफ है या अनसैटिस्वेड है तुम इसका अच्छे से खायल रखो नेफिय फिर चीर जाता है कि तुम बहुत ही इंटरस्पॉंसिवल हो फ्रैंक ने अपने आइसाइट कैसे लॉस किये वो चारली को बताता है यह कहता है कि आर्मी में था पर इसकी सुपीरियर्स से किसी से भी अच्छे सनेव बन दी थी इसे वज़े से इसका कभी प्रमोशन नहीं हो पाया एक दिन यह ग्रेनेट से खेल रहा था इसकी जो पीन थी यह निकल गई थी और इससे इसका एकसिडन्ट हो गया इसकी आइसाइट चली गए इसने सब को बताया कि इसने जो पीन है वो अंदर ही डाल कर रखी थी पर इससे कुछ फरक नहीं पड़ा फ्रैंक उस पर बहुत ही चिर जाता है उसका गरा पगड़ लेता है अपने ब्रदर से बात करकर वहाँ से फ्रैंक चला जाता है नेकस दिना में दिखता है कि फ्रैंक की पास एक गण होती है इस गण को तोड़कर वो फिर इससे जोड़ रहा होता है वो चारली को बताता है कि मेरा time count करो उसे 30 second ही लगते है उसे 25 second चाहिए होते है चारली एगन देखकर डर गया होता है फ्रैंक अपने आपको मार सकता है इसा उसे लगता है फ्रैंक को अभी भी कुछ चीज़े करने होती है तो फ्रैंक चारली को कहता है कि और एक दिन तुम रुख जाओ चारली कहता है कि मैं यह रुख सकता हूँ पर तुम्हारी जुगान है यह तुम्हें मुझे देनी पड़ेगी फ्रैंक कहता है कि मैं करनल था मैं कभी भी अपने आम किसी को भी ने देता चारली मारने रहता तो उसे सिर्फ गोलिया दे देता है चारली जो वहाँ से जाने लग जाता है तो उससे पूछता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो चारली कहता है कि यह गलत है सही गलत मैं फरक में जानता हूँ फ्रैंक कहता है कि इसी कुछ भी चीज नहीं होती तुम्हें जो करना है तुम वो कर सकते हो फ्रैंक इस पर बिलीव नहीं करता फ्रैंक और चारली सिटी में घुमते हैं फ्रैंक शेविंग एकरा करता है जब रस्ते से चल रहे होते हैं तो Frank उसे पुछता है कि और भी तुम्हें कुछ चीज़ खाये जा रही है मुझे तुम्हें ये बता तो Charlie कहता है कि मुझे ब्राइब दी गई थी मैं अगर हा के देता तो मैं Harvard में जा सकता हूँ Frank कहता है कि तुम्हें ये ले लिनी चाहिए तुम्हें जो फ्रेंड ये बहुत दिरीच है उसके फादर उसे बहुत डाल सकते है पर तुम्हें कोई भी हेल्प नहीं करने वाला तुम्हें जांस मिल रहा है तो तुम्हें ये ले लेना चाहिए Charlie उससे कहता है कि मैं नहीं करने वाला फ्रेंग उससे बुछता है क्यों नहीं करने वाले Charlie कहता है कि ये गलत है मेरे फ्रेंड्स के बारे में ऐसा हमें नहीं बता सकता फ्रेंग कहता है कि अगर तुम्हें ऐसा सोच रहे होगे तो इस वर्ल्ड में तुम्हें बहुत जादो तकलिफ होने वाली है ये दोनों फिर डिनर करने के लिए और एक बड़े से होटल में आ जाते है वाँ फ्रेंग को एक स्मेल आती है वो भुछता है कि ये स्मेल कहा से आ रही है एक लड़की बेटी हुए होती है चारली इसकी लोकेशन उसे बताता है फिर फ्रेंक उट जाता है और लड़की के बास जाकर वो दोनों बेट जाते है ये अकेली होती है और फ्रेंक को लगता है कि इसे कंपणी की ज़रूरत है जब वो उससे बुच्छता है तो ये लड़की कहते है कि मेरा जो बॉइफरेंड है कि अभी अभी आने वाला है Frank कहता है कि तब तक हम तुम्हें company दे सकते है Frank उससे पुछता है कि या dance चल रहा है तुम क्यों dance नहीं करे वो गहती है कि मेरा जो boyfriend ने उसे dance करना नहीं अच्छा लगता Frank कहता है कि तुम मेरे साथ dance कर सकते हो वो जड़ा hesitate कर रही हुती है Frank फिर उसे confidence देता है और ये दोनों dance करने लग जाते है ये दोनों बहुत ही enjoyable dance करते है और फिर से table पर आकर बेट जाते है इस लटगी का फिर boyfriend बहाता है और इन दोनों को city में जाना होता है इन दोनों का चो बील होता है ये Frank insist तरता है कि वो पे कर दे Frank और Charlie रात में अपनी निमो में एक जगा आते है एक hotel होता है Frank ने अपने driver को बोला था कि उसे escort की जरूरत है ये इसकी पास अब आ चुका है Charlie गाड़ी में रुखता है और Frank इस और इस औरत के साथ सोने के लिए जाता है Frank जब गाड़ी में से अपने friend को call लगाता है तो वो से पता चलता है कि विले ने अपने father को बता दिया है वो अपने father को नहीं बताने वाला था जैसे Frank ने कहाता वेसे ही सब कुछ हो रहा है जब रात हो जाती है तो Frank वापस आ जाता है और होटेल में आ जाते है निए दिन सुबा जब होती है तो Frank बहुत ही ठक चुका होता है उसे कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा होता Charlie को लगता है कि हम एस सुसाइड कर सकता है इसलिए उसे चीरलोप करने के कोशिश करता है वो कहता है कि हम New York में कुछ करते है कही हम जा सकते है ड्राइव के लिए हम जा सकते है जब Frank ड्राइव का नाम सुनता है तब उसे फिर से उमीद आ जाती है फराइव को दुनिया में दो ही चीज़े अच्छी लगती है एक है वूमन और दूसरी फरारी इसे फरारी ड्राइव करने के बहुत ही इच्छा होती है ये दोनों फिर फरारी के शॉप में आ जाते है ये गाड़ी लेकर टेस्ट ड्राइव करना चाते है पर जो सेल्समेन होता है ये उन्हें मना कर देता है वो कहता है कि है बहुत ही जादा कॉसली है अगर इसको कुछ हो गया तो हम इसे अफोर्ड नहीं कर पाएंगे फ्रैंक बहुत ही पस्पेस्वी होता है और जो सेल्समेन होता है इसे वो ब्राइब दे देता है 2000 डॉलरों से दे देता है और इसके बाद ये ड्राइब करने के लिए गाड़ी को बहर ले कर जाते है चारली गाड़ी बहुत ही स्लोली स्लोली चाहरा होता है थोड़ी देर बाद एक सुमसान जगापर वो आ जाते है और अब फ्रैंक गाड़ी चलाना चाता है फ्रैंक को कुछ दिख नहीं पाता जिसे उसे पता ना चल सके कि अंदा है यह officer से sorry केता है वो केता है मेरे बेटे को इस car का speed देखना था क्या मैं इसे disappointed कर देता है officer केता है कि हाँ ऐसा तुम्हें करना चाहिए और officer इसे छोड़ देने वाला होता है क्योंकि यह करना ले यह उसका respect करता है एक टेस्ट ट्राइक हो जाने के बाद Frank बहुत ही ठक जाता है Charlie फिर उसे hotel में लेकर आता है Charlie को कहता है कि मुझे सिगास चाहिए इस सिगार लाने के लिए एक बहुत ही दूर के store पर उसे वो भेज रहा होता है Charlie जब नीचे जाता है तब उसे पता चलता है कि कुछ ना कुछ तो कर बड़े वो फिर से hotel room में आ जाता है जब वो room में देखता है तो करनल ने अपने जो uniform में वो पहन लिये उसके पास gun ए उसमें bullet से और वो आप खुद कुशी करने वाला है Charlie उसे रोकता है वो कहता है कि मैं तुम्हें ये करने नहीं दे सकता करनल कहता है कि ये मैं करने वाला हूँ तो मुझे रोक नहीं सकते अगर तुम यहां रुके तो मैं तुम्हें भी मार दूँगा और अपने आपको भी मार दूँगा Charlie उसे कहता है कि प्लीज ये gun रग दो तुम पेन में हो फ्रांक कहता है कि तुम्हें क्या पता कि पेन क्या होता है फ्रांक कहता है कि मैं तुम्हें भी मार दूँगा वैसे भी तुम्हारी लाइफ खतम हो चुकी है इसके बाद तुम्हारा करियर ओवर हो जाएगा जैसे तुम्हारे पैरेंस जीते थे वैसे तुम्हें जीना पड़ेगा क्योंकि तुम अच्छे से स्कूलिंग अफोर्ड नहीं कर पाऊंगे चारली अभी भी मानने रहा था करनल से वो गन जिन लेता है ये दोनों जगरने लग जाते है करनल फिर से अपनी गन ले लेता है करनल उससे कहता है कि अब मैं तुम्हें मात देने वाला हूँ हो काउंट करने लग जाता है चारली कहता है कि वेसे भी मेरी लाइफ ओवर ही है अभी अभी तो तुमने कहा है करनल फिर कहता है यह मुझे डाउट है कि मुझे एक करना चाहिए या नहीं और फिर वो गन रख देता है फ्रैंक फिर चारली से ड्रिंग मांगता है और यह दोनों काउच में बैट जाते है फ्रैंक कहता है कि इतने साल मैं यह सब जीता रहा मेरा एक ही goal था कि मुझे भी एक company चाहिए थी जैसे wife होती है उसी तरह से compassionate उसे कोई चाहिए था चारली कहता है कि तुम अभी भी वो सब पा सकते हो चारली उसे मजग मजग में कहता है कि तुम compassionate हो तुम easy हो तुमारे पास रहना बहुत ही fun है और तुम जब travel करते हो तो बहुत ही fun बन जाते हो Frank भी यह मजाग में लेता है Frank उसे पुछता है क्या तुम मेरी मजाग उड़ा रहे हो फिर यह दोनों इसमें हसने लग जाते है अब इनका फिर से घर जाने का time आ जाता है जब एक car में होते है तब Charlie को call आता है उसके जो principal थे उसने यहने call किया होता है जब एक घर जाएगा तो एक बड़ी सी meeting होने वाली होती है इसमें यह जो सब incident हुआ है इसके बारे में hearing होने वाली होती है Charlie को उसके school में फ्राइंग छोड़ देता है जाते हो उसके कर जाता है कि मैं ठीक हूँ कोई problem नहीं है Charlie को जो face है वो फिल करता है वो कैसे दिखता है यह उससे पता करना होता है जो hearing थी है वो अब start हो जाती है Charlie यहाँ बेठा हुआ होता है विली जो था उसके parents भी यहाँ आय हुए है प्रिंसिपल है फिर room address करने लग जाता है वो कैता है कि हमारे जो institute है इसकी integrity का है सवाल है इसलिए बहुत strictly एक committee के सामने सब facts डाल रहा होता है यह फिर विली को pressurize करता है वो कैता है कि जो भी सब हुआ था यह मुझे clear cut बताओ विली केता है कि मेरे contact lenses जो थे वो on नहीं थे मैं खुझी बता नहीं सकता उसे बहुत जादा pressurize करने के बाद अपने friends के नाम वो बता देता है अब यह Charlie से question पूछने वाले होते है तो यह वहाँ Frank आ जाता है यह Frank से पूछता है कि तुम कौन हो Frank केता है कि इसके parent यहाँ आनी पाए मैं उनका अच्छा सा friend हूँ मैं इसके parents की भिहाब में यहाँ बैटने वाला हूँ Principal फिर Charlie से question पूछता है उससे पूछता है कि तुमारे तो eyesight सही है तुम बता सकते हो कि यह चार लोग थे या नहीं थे Charlie केता है कि मुझे ज़्यादा clear नहीं है मैं कुछ दीख नहीं पाया उससे फिर से एक chance देता है बाए Charlie कुछ बता था नहीं फिर यह जो principal होता है committee को केता है कि जो फिली था इसने कॉंटाइ लेंसे नहीं पिने थे इससे हम कुछ बुलवा नहीं सकते पर यह जो Charlie है इसने सब कुछ देखा था यह बिक चुका है इसलिए हम इस पर भेलिव नहीं कर सकते है हमारे institute में हम इसे रहने नहीं दे सकते है इसे हमें expel कर देना चाहिए Frank फिर यहाँ बोलने लग जाता है वह कहता है कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो जो actual culprit है उन्हें छोड़ कर दे रहे हो और इसे तुम सजा दे रहे हो और इसने ऐसा किया भी क्या है उसके friends के लिए cover कर रहा था इसके पास integrity है इसकी integrity है maintain कर रहा था इसे बोलने के लिए बोलकर तुम इसे स्नीच बना रहे हो इस institute में तुम सब लोग को स्नीच बना रहे हो इसे तुम real world में कैसे जी पाओगे को भी तुमारे सामने अगर मुश्किल आ जाए तुम इसे डर कर भाग जाओगे जो Charlie इसमें integrity है और किसी भी चीज़ के सामने ये डर कर भागेगा नहीं लाइफ में यही जादा important है Charlie जैसे लड़कों को तुम्हें protect करना चाहिए उसे institute से नहीं निकाल देना चाहिए एक दिन आएगा जब institute को Charlie proud बनाएगा जब Frank अमनी speech कतम करता है तो committee भी decide करती है कि Charlie को कुछ भी होना नहीं चाहिए चारली और Frank को बहुत ही खुश होती है इस institute में एक teacher होती है जो भी Frank की age की होती है उसके पास आती है उसकी praise करती है Frank उसे directly बूश लेता है कि क्या तुमारी शादी हो चुकी है यह कुछ भी नहीं बोलती यह दोनों एक दूसरे से flood करने लग जाते और यह date पर जाने वाले होते है चारली फ्रांक की घर उसे छोड़ने के लिए आता है जिस लिमो में वो आया था उस लिमो के driver को बहुत सारे पैसे वो दे देता है वो कहता है कि चारली और में फिर से तुमारे साथ सफर करेंगे यह driver भी उसे बहुत सारे पैसे मिले तो बहुत ही खुश होता है फ्रांक फिर आगे चलता हो हम दिखता है उसके जो granddaughter और grandson जो होते है इनसे वो खेलने लग जाता है अपनी जो life है इसे वो अब better बनाना चाता है चारली भी देखकर खुश होता है और यह movie खतम हो जाती है फ्रांक सुसाइटल था उसके life बहुत ही खराब हो चुकी थी पर अपनी life बदलने के लिए कभी भी late नहीं हुआ होता कभी भी अपनी relationship पर काम कर सकते हो और सही से decisions ले सकते हो फ्रांक ने अपनी life सही करने के लिए पहले कदम तो ले लिए है उसकी जो Charlie के साथ relationship है ये भी अब eternal हो चुकी है ये beautiful movie एक अच्छे message के साथ यहाँ खतम हो जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहे तो तो प्लीज इस चैनल को सबस्राइब कर दीजे और bell notification आइकोन भी दबा दीजेगा हम फिर से मिलेंगे और एक movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये